इतनी की नोग जोग की बात की थी हमने आपके डक्षन में कहा दुनिया से मस्त और पत्नी से त्रस्त आप पत्नी से हर वक्त क्यों लड़ते रहते हैं इतना और सारी पत्नी को आपने बदनाम करें रखा हुआ आज तक मेरे घर में जगड़ा नहीं हुआ यह गलत है में लोग खर्चो उसे क्या जोएलरी बनवानी है मुझे कितना जेव खर्चा मिलना चीए यह भी पत्नी फाइनल करते हैं बड़ी समस्वां वो नहीं बोलती जैसे भारत को परमानू बंबनाना चीए कि नहीं बनाना चीए इसमें मेरी चलती लुगाई चूर भी नहीं कर सकती इसमा अगर फिल्म देखने गया हूं और उसका हाथ पकड़कर बैठे हूं बगल वाली सीट में अंधिरे में आकर चुपके से आपकी पत्नी बैठ जाती है और आपको दिख जाती है ऐसे में आप क्या करेंगे दूसरे हाथ से उसका पाउँ पकड़ लूँगा सबसे कड़वी बात आज तक क्या कहिए आपकी पत्नी ने आपको सबसे कड़वी बात उसने यही कहिए कहीं मजजियो मेरे सामने बठा रहा है और सबसे मीठी बात सबसे मीठी बात एक ही बार कही थी कि मैं मैं के जा रही है कोई पश्टाताप है कि आपने शादी की ना नहीं तो जिससे भी करता यही आलत होती है पत्णी के परियाय वाज़ी क्या होंगे आपके हिसाब से एक तो पत्णी एक तो पत्णी एक सेखर एक अच्छा क्योंकि तुम भी महिलाओं की तरह से बाते करते हो न कही बाते हैं क्यों ऐसे लगता है जिसे पत्यों के साथ नियों महिलाओं के साथ हो ऐसा क्यों कह रहा है क्योंकि जब मैं आपने एक बार गले मिला है कोई महिला आती आप तीन बार गले मिला आती है पहली बार भी मन मार करके गले मिले थे, आपका बस चलता तो पटक दे थे, और लटक लेते, बाकि तीन, मेरे गले पर तलवार क्यों चला ही जा रही ही, इस देखिए, पत्नी कोई परियावाची होता ही नहीं, क्योंकि जिस नाम से भी आप उनको बुला लें, तो वैसी रही जो हमेशा पती पर तनी रहे, पतनी, वो होती है, मैं तो इस देख में पत्यों को एक बात कहने चाहता हूँ, जब भी घर में गुसो, मू लटका करके गुसो, उदास हो करके गुसो, लुगाई समझ जाएगी कंट्रोल में, हसकर गुसोगे, पचास सवाल करेगी किसके रहा है, बता तो सही, उसे लगता है, मेरे जीते जी, इसकी असने की इमत कैसे होगी जोई है,